नेताओं की हसरत होती है चर्चा में बने रहना चाहिए। चर्चा में रहेंगे तभी पर्चा और खर्चा दुरुस्त रहेगा। ऐसे ही एक नेता हैं जिनसे आप सब लोग अलग अलग विषयों के चलते, संदर्भों के चलते परिचित होंगे और उत्तर प्रदेश के नेता हैं, भाजपा के विधायक हैं। हम यूपी के हालचाल की यात्रा पर निकले हैं और तमाम ज़िलों का दौरा करते हुए अब बरेली आंवला इलाके में पहुंच गए हैं। यहाँ की भितरी चैनपुर सीट के विधायक, जिनका नाम है राजेश मिश्र उर्फ Pappu Bhartaul. अब ये जो Pappu Bhartaul है ये जोड़ना ज़रूरी है क्योंकि स्थानीय लोग बताते हैं कि इसकी भी एक रोचक कहानी है और एक नारे का भी जिक्र करते हैं कि तमंचा ना पिस्तौल Pappu Bhartaul. ये आपके समर्थक विधायक जी ये नारा क्यों लगाते हैं?
ये समर्थक इसलिए लगाते हैं क्योंकि बिथरी विधानसभा में दो नेता थे जिनका बड़ा आतंक था, एक तमंचा और एक पिस्तौल। इन्हीं दोनों का राज था। हम कह सकते
नाम क्या थे उनके?
नाम उनके पूर्व राज्यसभा सदस्य हैं, समाजवादी पार्टी के 20 साल 22 साल जिला अध्यक्ष रहे श्री वीरपाल सिंह यादव। और एक हमसे पहले विधायक थे जो अब इस दुनिया में नहीं है, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे, श्री वीरेंद्र सिंह यादव। वीरेंद्र सिंह जी यादव नहीं थे। ये इन दोनों लोगों का बहुत क्षेत्र में बहुत आतंक था। तमंचा पिस्तौल वाली इनकी बात थी। तो जब हम चुनाव लड़ने आए, क्षेत्र में गए, तो तब लोगों ने ये नारा दिया, जनता ने, तमंचा न पिस्तौल, बिथरी में Pappu Bhartaul. फिर उसको बरेली में कर दिया जनता, तमंचा न पिस्तौल, बरेली में Pappu Bhartaul. ये नारा जनता का ये है।
आपने सपा के पूर्व राज्यसभा सांसद वीरपाल सिंह यादव का जिक्र किया। बरेली के पुराने जानकार कहते हैं कि अब Pappu Bhartaul उनके आतंक की बात करते हैं, लेकिन एक ज़माना था जब वही वीरपाल इनके राजनीतिक गुरु थे और उन्हीं के संरक्षण में सपा सरकार के दौरान Pappu Bhartaul ज़मीनों की खरीद फरोख्त का काम करते थे।
नहीं, वो गलत कहते। मेरे तो गुरु राजनीतिक माननीय संतोष गंगवार जी, वीरपाल सिंह जहाँ मेरा घर था वहाँ से 50 मीटर दूरी पर उनका घर था। वहाँ मेरी एक कॉलोनी थी जो बीडीए अप्रूव्ड बरेली की पहली कॉलोनी थी बाईपास की, सूर्या एनक्लेव, वहीं मैं रहता था। तो वो वहाँ उस कॉलोनी में टहलने आते थे। वहाँ टहलने आते थे तो विरोधी है या कुछ भी है, कोई व्यक्ति आ रहा है और हमारे हम वहाँ बैठे हैं तो हमारा काम उसको चाय पिलाना। आए, हमने कहा सांसद जी चाय पी लीजिए, चाय पी लीजिए।
लेकिन हमारा गुरु चेले वाला कभी कोई साथ नहीं रहा। ये अगर कोई कह रहा है तो गलत, हमारा उनका छत्तीस का आंकड़ा रहा। हमेशा हम दोनों एक दूसरे के विरोधी रहे थे।
नहीं, लोग यही कहते हैं कि प्रकट रूप से विरोधी थे, लेकिन सपा सरकार में आपका प्रॉपर्टी डीलिंग का काम अच्छा चला।
मेरा कोई मेरा कोई समाजवादी पार्टी में प्रॉपर्टी डीलिंग का काम नहीं चला, क्योंकि समाजवादी ने किसी आदमी को काम करने ही नहीं दिया। भाई मैं तो खेती किसानी वाला आदमी था, खेती किसानी आज भी मैं करता हूँ। अगर कोई ये कहता है प्रॉपर्टी डीलिंग, मुझे तो आठ साल हो गए ये काम छोड़े हुए, मैंने ये सब काम बंद कर दिया। मेरा उत्तराखंड में काम था, उत्तराखंड में मेरा काम था रुद्रपुर और हल्द्वानी में। वहाँ मैं कभी-कभी जाता था, वहाँ काम होता था, क्योंकि सपा सरकार में इतना आतंक था, उस आतंक का जवाब देने के लिए हम तैयार खड़े रहते थे। कभी भी हमने हर मामले में समाजवादियों को पीछे ढकेला उनकी सरकार में।
ये आपने उत्तराखंड का जिक्र किया, हमको दो नाम बताए गए विधायक जी, Pappu Bhartaul और पप्पू गिरधारी। कहा गया कि बिल्कुल जिगरी यार हैं, और सही बात है, ये मित्र हैं आपके?
नहीं, नहीं, ये जिसने बताया वो ठीक बताया, जिगरी यार है नहीं थे,
ये ठीक बताया। अच्छा, उनसे भी आपका अलगाव हो गया,
नहीं अलगाव अलगाव नहीं, ऐसा कोई है नहीं, है वो भी भाजपा में है, हम भी भाजपा में, लेकिन गलत चीज़ों का हम विरोध करते हैं।
उन्होंने क्या गलत कर दिया?
नहीं, उन पे तमाम आरोप लगे लोगों की ज़मीन कब्जाने के, ये सब चीज़ों के, तो हम इन चीज़ों के दूर रहते हैं। देखिए, हम किसी भी गलत काम पे किसी भी व्यक्ति के साथ ही नहीं।
ठीक कह रहे हैं आप। लेकिन जब मैं आपका विधायक जी 2017 का चुनावी हलफनामा देख रहा था तो मुकदमे तो आपके ऊपर भी खूब लगे हुए हैं, संगीन धाराओं में लगे हुए हैं,
हाँ, मुकदमे हमारे ऊपर जो हमारी विपक्ष पार्टियाँ थी, सपा बसपा, जिनको आप कह रहे हैं, इन्हीं लोगों के द्वारा लगवाए गए थे। इनको ये खतरा था कि अगर बिथरी विधायक फर्जी मुकदमों की एक बाढ़, फर्जी मुकदमे, जैसे मुझ पे एक भी जमीन का आरोप नहीं है,
अपहरण, रंगदारी।
कुछ नहीं, ये सब फर्जी है। जिस व्यक्ति से एक व्यक्ति एक विधायक जी के यहाँ गया, उसने कहा मेरी ज़मीन सीलिंग में है। क्या में? सीलिंग में, मुझे अपनी ज़मीन मुक्त करानी है। उन्होंने कहा ये लिख दीजिए, एक साइन कर दीजिए। ऐसो को बुलाया और भेज दिया और ये कहा कि इस पर मुकदमा लिख दो इसका। ऐसो मना करता रहा इंस्पेक्टर बेचारा। उसने टेलीफोन करके मुझे बताया कि मैं बहुत मजबूर हूँ, क्योंकि यहाँ एक आईजी थे गुरबचन लाल, मैं ये कह सकता हूँ वो समाजवादी पार्टी का जिला अध्यक्ष था, जिस जिसका नाम गुरबचन लाल, वो बहुजन समाज पार्टी का, सॉरी, वो बहुजन समाज पार्टी का जिला अध्यक्ष मैं मान सकता हूँ, उसे आईजी नहीं मान सकता हूँ।
अच्छा,
और वो बसपा के लिए काम करता था,
आईजी, आईजी होकर भी।
आईजी होकर के, और वो उत्पीड़न करता था। उसने हम पे ये सब एफआईआर लिखाई पैसों से लेने के लिए, पूरे जिले पे एफआईआर लिखाई उसने, कि उसे पैसा चाहिए।
उसे पैसा चाहिए कि वो बहन जी का आदमी है, इसलिए वो बहुजन समाज पार्टी का कोऑर्डिनेटर समझ लो या जिलाध्यक्ष समझ लो। बाद में वो व्यक्ति बहुजन समाज पार्टी से पुवाया से चुनाव लड़ा, भारी बहुमत से वो चुनाव हारा। कौन? वही गुरबचन लाल। बड़ी ज़मीन की खरीद फरोख्त उसकी लखनऊ में है, बड़ा फार्म बनाया है। हम भी जानते हैं पुलिस की कितनी तनख्वाह है, आप भी जानते हैं पुलिस को कितनी तनख्वाह मिलती है। और उसका जो फार्म हाउस बना है लखनऊ से मेरे ख्याल से तीस चालीस किलोमीटर बना, रोड पे ही बना हुआ है, बहुत बड़ा बना है। तो ये सब उसके हराम की कमाई है। इसी प्रकार से उसने जो कमाई करी थी, जोड़ी थी, वही ये मुकदमे लिखाता रहा, अपने विधायकों के कहने पर चलता रहा, मुकदमे लिखाता रहा। बहुजन समाज पार्टी के बहुत सारे विधायक भी हमारे साथ थे कि ये अत्याचार हो रहा है विधायक जी के साथ, ये पंडित जी के साथ अत्याचार हो रहा है।
अच्छा।
महाराज कहते हैं उसे कि महाराज के साथ ये गलत हो रहा है, ये गलत काम है। इस चीज़ को जो बहुजन समाज पार्टी के विधायक कहते हैं, लेकिन ये विधायक जी केवल इनका एक ही मंशा था कि हम गांव छोड़ के चले जाएं।
वीरेंद्र सिंह की।
बीरेंद्र सिंह, बीरेंद्र सिंह का एक अपना यही तरीका था, वो मुकदमा लिखाने में ज़्यादा विश्वास रखते थे।
आप मुकदमों का जिक्र कर रहे हैं विधायक जी, और बसपा के शासनकाल का जिक्र कर रहे हैं। बसपा के ही शासनकाल में एक बसपा के नेता थे ब्रजेश पाठक, सुना है उन्होंने आपकी बड़ी मदद की इन मुकदमों से फारिग होने में।
मैं तो आपको पहले ही बता रहा हूँ कि बसपा के जो लोग थे वो हमारी मदद कर रहे थे।
नहीं, आपने नाम नहीं लिया था, मुझे लगा दर्शकों को पता चल जाए।
हाँ नहीं, ब्रजेश पाठक तो मेरे बड़े भाई हैं,
और अब भाजपा सरकार में मंत्री हैं,
अब मंत्री हैं, कानून मंत्री हैं, और अभी मेरे बड़े भाई हैं, पहले मेरे बड़े भाई थे, मेरी हमेशा बेचारे मेरी हमेशा मदद करते रहे।
चाहे बसपा में रहें चाहे भाजपा में रहें।
किसी में रहे, उससे क्या मतलब, पार्टियां अपनी अलग हैं, संबंध अपने अलग हैं। तो माननीय ब्रजेश पाठक जी हमेशा मदद करते रहे, वो मेरे बड़े भाई हैं, अब भी मेरी मदद करते हैं। कभी धोखे से भी मेरी कॉल पहुंच जाए, मिस कॉल भी लग जाए, तत्काल कॉल वापस आती है और पूछते हैं क्या बात है बताओ। और वो कोई विधायक जी नहीं कहते हैं, जो मेरा नाम है वही कहते हैं, हाँ पप्पू बताओ। और मुझे भी अच्छा लगता है कि मेरे बड़े भाई मेरा नाम लेके पुकारते हैं, तो हमेशा मदद करते रहे। पहले भी उन्होंने ही मदद करी।
ये सिर्फ संतोष पाठक, ये सिर्फ ब्रजेश पाठक ही आपकी कॉल रिटर्न करते हैं या खुद आपके शब्दों में जो आपके राजनीतिक गुरु रहे हैं संतोष गंगवार, वो भी आपकी कॉल रिटर्न करते हैं? सुना है कि संबंध तनावपूर्ण है।
नहीं, तनाव ये जनता ने और लोगों ने दूरियां पैदा कर दी।
अच्छा,
हाँ, लोगों ने दूरियां पैदा कर दी गुरु चेला के बीच में।
कैसे, जरा विधायक जी बता दीजिए ना लोगों को, कैसे दूरियां पैदा हुई?
अब मैं कुछ बता नहीं चाहता, मेरे तो देखो वो गुरु हैं, मेरा पहले भी उनका सम्मान करता था, आज भी सम्मान करता हूँ और आगे भी मैं हमेशा उनका सम्मान करता रहूँ। बात ये थी कि कुछ लोगों ने उनको चढ़ा दिया कि Pappu Bhartaul विधायक जी हैं, बरेली लोकसभा से चुनाव लड़ना चाहते हैं।
तो मैंने कहा ये भारतीय जनता पार्टी, कोई आदमी अपनी मर्जी से कोई चुनाव नहीं लड़ सकता है जब तक संगठन और पार्टी ना चाहेगी। तो लोगों ने इसलिए दूरियां पैदा करा दी। हमने कहा ऐसा कुछ नहीं है।
आपकी दावेदारी नहीं थी लोकसभा चुनाव के लिए?
नहीं, हमने कहा पार्टी अगर
पार्टी चाहेगी तो Pappu Bhartaul लड़ लेंगे, मना ही नहीं है।
भाई पार्टी का तो सब आदेश मानना पड़ेगा, भाई पार्टी तो हमारी माँ है, तो माँ है तो उसका आदेश तो मानना ही पड़ेगा, वो जो भी कहेंगे। हाँ, अगर पार्टी कहती तो मैं तैयार था। वैसे तो मेरे
इसीलिए वो नारा भी बदल गया, न, न तमंचा न पिस्तौल, बरेली में Pappu Bhartaul हो गया, बिथरी चैनपुर के मुकाबले एकदम विधानसभा से लोकसभा का खेल हो गया।
नहीं, वो जनता का मामला था, हमारा कुछ नहीं उसमें। उसमें जनता कहती, हमने तो कभी कुछ कहा भी नहीं।
अच्छा, एक बात बताइए विधायक जी, जब जनता विधायक जी के समर्थन में हो तो भाई जनता का मत था, और जब जनता कहेगी इनकी और संतोष गंगवार की नहीं पटती तो आप कह रहे हो कि जनता में भ्रम फैलाया गया।
नहीं नहीं, पटती नहीं वाली ऐसी बात नहीं है।
हाँ,
बात यह है कि कहीं ना कहीं प्रोग्राम में मिल जाते हैं।
वो तो लोकाचारी दुआ सलाम है, जैसे आप बोले कि वीरपाल जी से हो जाती थी,
दरअसल मेरी नहीं, दरअसल मेरी जो विधानसभा है वो दूसरे लोकसभा में
आंवला में लगती है,
आंवला में लगती है। हालांकि मेरा जो दावा सब कुछ जो कुछ है वो बरेली लोकसभा में ही।
दावा है ना बरेली में, यही तो पूछ रहे थे
अरे दावा मतलब मैंने जो पार्टी ने माना, पार्टी ने माना, संगठन चाहता भी था।
जी।
तो ये है कि मैं बरेली लोकसभा में मैंने एक बड़े स्तर पे काम किया और बहुत काम किया, ज़्यादा काम किया। तो ये जो था पहले मामला, ये कैंट विधानसभा में था गांव मेरा, परसीमन में ये चला गया, उधर एक बिथरी सीट बन गई। पहले ये कैंट और सोना लगा करके बिथरी बनी, कैंट फिर इधर आ गई, शहर में आ गई। ज़मीन जायदाद शहर में भी है और गांव में भी है, दोनों जगह है। रहना भी दोनों जगह था, काम भी दोनों जगह करते रहे। तो लोगों ने चाहा कि बदलाव चाहती है जनता, आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ। लेकिन मैंने कहा भाई जब तक गुरु जी चुनाव लड़ेंगे तब तक हम उस तरफ देखना ठीक नहीं है। लेकिन यही कह कह के लोगों ने ज़्यादा दूरियां बढ़वा दी। हम दूरी नहीं मानते हैं और कहीं ना कहीं प्रोग्राम मिलते हैं तो दोनों मिलते हैं, नमस्ते होती है, बातचीत होती है।
लेकिन वैसा नहीं कि जैसा ब्रजेश पाठक जी के साथ है और पप्पू क्या हाल चाल है, पहले था वैसा है।
नहीं, ऐसा ज़्यादा मिलना भी नहीं होता है। ऐसे ज़्यादा ऐसा है कि ना तो सभी प्रोग्रामों में वो जा रहे हैं, ना सभी प्रोग्रामों में हम जा रहे हैं।
चलिए ये बताइए, एक सुना है कि 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले बैठक हुई थी, उस बैठक में कुछ जातिवार आंकड़ों को लेकर भी आपकी संतोष गंगवार जी से बड़ी तीखी बहस हो गई थी, दिनेश शर्मा जी को बीच में दखल देना पड़ा था।
नहीं बह,
क्या हुआ, हुआ क्या था?
नहीं बहस नहीं हुई उसमें। बहस ये है कि माननीय मंत्री जी ने कह दिया था कि एक जाति आंकड़ों को लेकर के, तो मैंने उनसे कहा कि आप काफ़ी सीनियर हैं और इस प्रकार की बातें आपको शोभा नहीं देती।
क्या कह दिया था उन्होंने?
उन्होंने कहा कि ये जो वैश्य समाज है ये पच्चीस हज़ार है। तो मैंने कहा ऐसा नहीं है माननीय मंत्री जी, आप अपनी आंकड़े कुछ भी बताओ, आप अपने ज़्यादा बताओ, लेकिन दूसरे के कम मत बताओ, क्योंकि आज़ादी के बाद से और 89 तक वैश्य समाज का इस लोकसभा पे कब्जा रहा है। पार्टी कोई भी रही हो, हम ये नहीं कह सकते हैं, चाहे वो सतीश अग्रवाल हो, चाहे जगदीश अग्रवाल हो, और चाहे वो राममूर्ति जी हो, राममूर्ति जनता पार्टी हमारी पार्टी थी, उससे वो चुनाव लड़े, वो चुनाव जीते, और 2009 में हमारी पार्टी हार गई और श्री प्रवीण ऐरन जी यहाँ चुनाव जीत गए, वो भी वैश्य समाज से ही थे।
जी। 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 मुस्लिम समाज का भी प्रतिनिधित्व रहा है। आबिदा अहमद यहाँ से चौरासी में रही, बी ए अहमद रहे, उसके पहले इक्यासी में निसार यार खान रहे।
हाँ, बेगम आबिदा अहमद रही।
तो मुस्लिम या वैश्य समाज?
मुस्लिम तो ऐसे थोड़े थोड़े दिनों को आते जाते रहे।
अच्छा जी।
हाँ, वैश्य समाज का एक बड़ा वो रहा।
हम्म।
दरअसल ये सीट जो है किसी एक जाति की ना होकर के भारतीय जनता पार्टी की, जो बरेली लोकसभा है वो भाजपा की एक सीट है, तो भारतीय जनता पार्टी की सीट है, उस नाते पार्टी जिसको टिकट देती है वो चुनाव जीत जाता है।
हम्म। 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 तो जब आपने ये कहा तो मंत्री जी भड़क गए क्या?
नहीं नहीं, भड़क अरे प्यार करते हैं मुझे, भड़के
पूरे जिले में चर्चा है आप दोनों के प्यार का,
हाँ नहीं नहीं, मुझे आज भी दिल से मानते। देखिए जो अपना होगा, जो अपना होगा नाराजगी उसी से होगी।
तो नाराजगी है मतलब?
नहीं, नाराजगी नहीं है, मतलब लोग कहते हैं तो जैसे अब हमारा कोई बहुत खास है, कोई बात हो जाती है तो नाराजगी स्वाभाविक है। तो
अच्छा ये बताइए कि ये तो भाई अच्छी बात है, पार्टी में लोकतंत्र है, है ना, मनभेद ना हो मतभेद रहे, ऐसा वाजपेयी साहब कह गए हैं, ठीक बात कह गए हैं। ये प्रशासन की आपसे क्या नाराजगी है? सरकार Yogi Adityanath की, सरकार भाजपा की, विधायक Pappu Bhartaul भाजपा के, और उसी सरकार में Pappu Bhartaul पे मुकदमे लग रहे हैं। क्यों भाई, ये प्रशासन ही क्यों इतने मुकदमे लगा रहा है आप पे?
नहीं, दो मुकदमे लिखे गए,
हाँ, क्या है दो मुकदमे?
वो दो मुकदमे फर्जी थे। यहाँ जो एसएसपी था वो बेसिकली जो विपक्ष के लोग थे उनसे मिला हुआ था,
हम्म। कौन था एसएसपी? मुनिराज?
मुनिराज था,
आपकी सरकार में तैनात किया गया एसएसपी, आप ये कह रहे हैं कि विपक्ष से मिला था।
विपक्ष से मिला था। वो बेसिकली वो ऐसे प्रदेश से था जहाँ गाय खाई जाती है, हम ऐसे प्रदेश से हैं जहाँ गाय माता की पूजा की जाती है। तो कुछ चीज़ों को लेके वाद विवाद हो गया, उसमें उसने रात को एफआईआर लिखा दी, लेकिन उसमें एडीजी और आईजी इसके विरुद्ध थे।
प्रेम प्रकाश जी।
प्रेम प्रकाश जी भी थे और जो आज लखनऊ में है एडीजी, जो ठाकुर साहब हैं, टी के ठाकुर, वो भी इसके विरुद्ध थे, क्योंकि जिस टाइम जनता ने उबाल भरा तो दोनों लोग
हाँ। आप मुहर्रम प्रकरण की बात कर रहे हैं?
नहीं, मैं हाँ कोई प्रकरण जो भी घटना घटी,
नहीं तो घटना जरा अब देखिए, अब Pappu Bhartaul कोई भितरी चैनपुर भर के तो नेता है नहीं, पूरे प्रदेश में देश में विख्यात हो गए हैं। तो थोड़ा बताइए कि क्या था मुहर्रम का मामला, क्योंकि प्रशासन का ये कहना है कि मुहर्रम का जुलूस निकल रहा था, आपने शांति भंग की कोशिश की, आपने जुलूस में जो प्रशासन द्वारा अनुमोदित रूट है उसमें व्यवधान की कोशिश की, आपको रोका गया तो आपने पुलिस चौकी के पास जाम लगाया, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट की, सरकार आपकी, प्रशासन सरकार का तैनात किया हुआ, और यदि विधायक ही शांति भंग का काम करेगा तो ये तो बड़ा गंभीर आरोप है विधायक जी।
चौकी पे तो मैं गया ही नहीं,
अच्छा, समर्थक ही गए थे सिर्फ?
कोई समर्थक भी नहीं गया ना।
हाँ, फिर?
बात यह था कि हिंदू समाज जो था वो पूरा जागरूक था, क्योंकि ये बाबा आदम के जमाने से हिंदू समाज के बीचों बीच से लेकर के ताजिए ले निकलते थे।
हम्म, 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 हम्म,
इस चीज़ की उनको आपत्ति थी कि भाई ये जाते थे पीपल का पेड़ काट देते थे, किसी की खपड़ैल में कड़ी निकली उसको काट देते थे, हर बार ताजिया बड़ा कर देते थे। इस चीज़ के गांव के लोग, औरतें, आदमी, बच्चे रोड पे आ गए थे, पूरे जिले के।
अच्छा,
उनके वो ताजिया गांव से नहीं निकलने दिए। मेरी बात को समझ रहे हैं आप? नहीं निकलने दिए। प्रशासन की उसमें फजीयत हुई कप्तान की, उसको लगा मैं अपनी फजीयत कैसे बचाऊं। लोगों ने ताजिया रोड पर रख दिए, ताजिया रोड पर रख दिए, ताजिया नहीं ले जाए गए। तब उन्होंने कहा क्या करें, तो उन्होंने कहा एक ताजिया उधर हिंदू के गांव से मंगाओ। प्रशासन ने कहा हम नहीं मंगा सकते, क्योंकि हिंदू समाज पूरा जिले का जागरूक है, लोग रोडों पे खड़े हैं, बैठे हैं, लेटे हैं, रात का समय है। तब उन्होंने फिर वो एफआईआर हम पे लिख दी गई और हम पे दो एफआईआर लिख दी। जहाँ की एफआईआर लिखी गई वहाँ हम गए ही नहीं थे। ये सब फर्जी एफआईआर लिखी, फर्जी एफआईआर लिखी गई। उसके बाद जनता ने कप्तान के घर को कूच कर लिया। कूच किया तो कप्तान घबरा गया, उसने पूरे मकान पर अपने आरएएफ वगैरह लगा ली। एडीजी आईजी ने कहा भाई ये तो आपने किया, हम कुछ कर नहीं सकते। आईजी अपनी जगह सही थे, एडीजी बढ़िया।
अच्छा, मतलब जो विधायक जी के मन की करें वो सही। तो ये बताइए, तो आपने फिर जाके मुख्यमंत्री से शिकायत नहीं की कि साहब हमारी सरकार में जो कप्तान है वो विद्वेषवश कार्रवाई कर रहा है आपके हिसाब से?
नहीं मेरे मन का कोई नहीं, कप्तान को हटा दिया था,
आपकी शिकायत पे?
मेरी शिकायत पे हटाया। मैंने कहा तो उन्होंने कहा हटाइए इसको। हटा के फिर दूसरे पांडे जी थे, वो भेजे गए। अभी वो अयोध्या में कप्तान है।
और इन कप्तान को और अच्छे ज़िले में भेज दिया गया। आजकल आगरा के कप्तान हैं, बड़ा महत्वपूर्ण जिला माना, लेकिन अब आगरा में है कप्तान।
नहीं, पीएससी में भेजे, पीएससी में भेजे गए तो नहीं, अब आ गए हों तो मैं नहीं कह सकता, मुझे नहीं पता, लेकिन उस टाइम उनको पीएससी में भेजा गया। पीएससी
अच्छा, ये बताइए कि आपने कहा कि ये उस इलाके से मुहर्रम का जुलूस निकालने की कोशिश कर रहे थे और जनता विरोध में थी, फिर कांवड़ यात्रा को लेकर भी ऐसा ही इल्ज़ाम लगा कि आप कांवड़ यात्रा का रूट बदलना चाह रहे थे, जबरन किसी दूसरे गांव से ले जाना चाह रहे थे, तब भी प्रशासन ने आपको नज़रबंद किया था क्या?
नहीं, कावड़ यात्रा हमेशा निकलती रही। कावड़ यात्रा, क्योंकि पहले एक यहाँ खजुरिया गांव है, हिंदुओं का गाँव, एक उमरिया मुस्लिमों का। तो जो नकटिया है वो एक कस्बा था, गांव देहात के लोग नकटिया कस्बा तो वहीं अपना सामान खरीदने जाते थे, वहीं से वो कावड़ भी निकाल, समाजवादी पार्टी में भी निकली कावड़। लेकिन कुछ बाहर के लोग उस गांव में बसे आकर के, उन्होंने फिर ये काम किया, उन्होंने हिंदू मुस्लिम कराने की कोशिश की कि कावड़ निकले ना। कावड़ निकल के गई, कावड़ को कोई रोकथाम, एक दो आदमी तो पैदल ऐसे ही निकल गए, किसी ने नहीं रोका, और जा कर के कावड़ लेकर के वापस भी आ गया। लेकिन वहाँ एक विपक्ष का काम था प्रोपोगंडा करना, विपक्ष के लोग थे झगड़ा कराने, ये समाजवादी पार्टी के लोग थे, बेसिकली सपा बसपा के लोग उकसा रहे थे मुस्लिम लोगों को, जबकि उसमें समझदार मुसलमान कह रहे थे कि भाई वो अपना काम कर रहे हैं, हमें उनको रोकना नहीं चाहिए। कावड़ निकली, कावड़ को, कावड़ रुकी नहीं थी, लेकिन लोगों ने व्यवधान डालने का काम किया। और
तो प्रशासन ने आपको क्यों नज़रबंद किया?
नहीं, एक मंदिर था, फिर शासन ने कहीं नज़रबंद नहीं किया। मंदिर पे जाने की बात थी तो हमने कहा ऐसी कोई बात नहीं है, वहाँ गांव वाले अपना काम कर रहे हैं और हम अपना काम कर रहे हैं, कोई कहीं झगड़ा नहीं होगा। झगड़ा हुआ भी नहीं, नज़रबंद मुझे नहीं किया, लेकिन हाँ यहाँ ज़्यादा भीड़ बढ़ गई तो पुलिस लग गई थी, क्योंकि कोई यहाँ पर बवाला ना हो जाए या कोई असामाजिक तत्व उसमें ना घुस जाए भीड़ के अंदर, कोई बात ना हो जाए।
सुरक्षा का मसला।
हाँ, एल आई ओ की रिपोर्ट के हिसाब से यहाँ लोग थे, तो यहाँ पुलिस लगी थी बाहर, तमाम P S C P S C भी थी, ऐसा कुछ नहीं था, नज़रबंद नहीं थे।
ये आप अच्छा, ये आप बार बार समाजवादी पार्टी का जिक्र कर रहे हैं, आपने बताया भी कि उनकी सरकार में आप पीड़ित थे। मैं जब आ रहा था तो हमारी रिसर्च टीम ने आपकी बेटी साक्षी का बयान शेयर किया जिसमें वो अखिलेश यादव से मिलने जा रही हैं, उनके नेतृत्व में आस्था जता रही हैं।
इस पे तो मैं कुछ बोलूँगा नहीं, ना मेरे परिवार कोई व्यक्ति
आपका कोई संबंध नहीं है अब उनसे, अपनी बेटी से?
नहीं, हम इस पे कोई बात आपसे शेयर भी नहीं करेंगे इस चीज़ में।
मैं इसलिए पूछ रहा हूँ विधायक जी, ये बिला शक ये आपका बहुत ही निजी मैटर है, है ना, ये निजी मैटर है आपका, और इसीलिए मैंने अब तक इंटरव्यू में जिक्र भी नहीं किया इस चीज़ का।
ये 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 मत पूछिए, इसको काट दीजिए,
लेकिन जब आपके परिवार के लोग एक राजनीतिक बयान देते हैं तो वो निजी मैटर नहीं रह जाता है।
कोई मतलब वो उसका कोई मैटर हमारे वो हम उस चीज़ पे बोल नहीं सकते ना।
हम्म? आप इस चीज़ से परेशान भी रहे थे क्या कि पूरा मीडिया ट्रायल हुआ था, पूरा वो टीवी पे सब प्रसंग चला, आपको भी टीवी पे बुलाया गया, आपकी बेटी भी टीवी पे आई, सब बातचीत चली। ठीक है, मैं उस प्रसंग को छोड़ देता हूँ, आपकी निजता का सम्मान है। एक जब ये बात हुई कि 2019 में तो साहब Pappu Bhartaul की दावेदारी नहीं रही, 2022 को लेके चर्चा चल रही है कि टिकट होगा नहीं होगा। कुछ लोगों ने कहा कि साहब भितरी चैनपुर जो सीट है वो सीट बड़ी बाहुबलियों दबंगों वाली सीट है, तो Pappu Bhartaul के अलावा वहाँ कोई और नहीं हो सकता। फिर कई लोगों ने कहा कि Pappu Bhartaul का कई कंट्रोवर्सीज में नाम आता है तो मुश्किल भी है। और फिर बात आई कि भाजपा संगठन के एक वरिष्ठ पदाधिकारी जिनका देहांत हो गया कोविड में, भवानी सिंह जी, उनका वरदहस्त था, वो आपके पॉलिटिकल गॉडफादर थे, तो आपको टिकट मिला, लेकिन अब उनका देहांत हो गया है तो पैरोकारी में कुछ कमी हो गई है, ऐसा कुछ है क्या?
ये तो लोगों की सोच है, लोग किसके बारे में क्या सोच लें।
हम्म,
Pappu Bhartaul एक ऐसा व्यक्ति है जिस पे कोई दाग नहीं लगा है, ना पैसे का ना टके का। ये दाग तो मुझ पे है कि मैं कार्यकर्ता की मदद करने के लिए कहीं भी जा सकता हूँ, और मेरा कार्यकर्ता सही है तो उसके लिए कुछ भी कर सकता हूँ।
हम्म, हम्म,
कार्यकर्ता गलत है तो मैं उसे समझा देता हूँ, प्यार से समझा देता हूँ, यहाँ हमारी गलती है, हमको बैक हो जाना चाहिए। लेकिन कार्यकर्ता सही है, अधिकारी भी जनता के लिए, हम भी जनता के हैं, हम जनता के सेवक हैं, हमें जनता का काम कराना है, उनको काम करना है, समझ गए।
हम्म, हम्म,
और ये सब, ये टिकट उकट वाले भी वही लोग हैं, समाजवादी पार्टी के लोग हैं, वो इस प्रकार की बातें उड़ाते रहते हैं।
जी, हम्म,
समाजवादी पार्टी को आज तक प्रत्याशी तो मिला नहीं अभी तक। स्वयं वीरपाल सिंह भी चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर कर चुके हैं, पता नहीं उनकी गठबंधन होगा, वो फिर सभा से हैं कि वही लड़ेंगे कोई और लड़ेंगे।
क्योंकि वो शिवपाल यादव की पार्टी में चले गए।
वो इस प्रकार के आरोप लगाते रहते हैं। देखिए, ये संगठन ने चुनाव लड़ाया, संगठन ही चुनाव लड़ाता, हमारे यहाँ पार्टी टिकट देती, कोई आदमी विशेष नहीं देता है टिकट के लिए। ये जे नहीं कि मायावती हैं, इतना इससे वो कर लो, इसको टिकट दे दो, या ये समाजवादी पार्टी है, इनको टिकट दे दो, एक आदमी एक नेता, वो यहाँ नहीं है। यहाँ तो बहुत सारे लोग तय करते हैं टिकट के लिए, समझ गए।
अच्छा, एक चीज़ बताइए, आपने कहा कि आप जो भी करते हैं कार्यकर्ताओं के लिए ही करते हैं। एक आपका वीडियो ऑडियो बड़ा वायरल हुआ जिसमें आप एक प्रधान को धमकिया रहे हैं, इतने मुकदमे लगवाऊंगा हर थाने में, वो किस कार्यकर्ता के लिए कर रहे थे?
प्रधान प्रधान वहाँ था नहीं,
हाँ, फिर किसको धमका रहे थे?
धमका भी नहीं रहे थे।
फिर क्या कर रहे थे?
ऐसा है कि एक प्रधान था, उन्होंने लोगों से मकान बनाने को पैसे ले लिए थे। क्या ले लिए? पैसे ले लिए। सरकार गई चली उनकी, भाजपा सरकार आ गई, तो वहाँ बहुत सारी औरतें आ गई।
हम्म,
हम जिस गांव गए, वो माननीय जो वीरेंद्र सिंह जी थी उन्हीं का गांव था। वहाँ गए तो बेचारे बहुत वहाँ आतंक था रहा उनका, औरतें रोते चिल्लाते, बच्चियाँ आई, सब लोग आए कि हमने अपने घर से पैसा दिया है और हमारा पैसा नहीं मिला, ना हमको मकान कमरे मिले। तो हमने कहा कितने लोग हैं? तो वहाँ थे ऐसे चालीस पचास लोग जिनके पैसे उन्होंने लिए थे और उनको कमरे। तो हमने कहा तुम इतने लोग मुकदमे लिखाओगे तो इतने मुकदमे लिख जाएंगे प्रधान जी पे कि वो तो फिर कचहरी पे ही बैठे रहेंगे बेचारे। हमने कहा चलो हम बात करते हैं, करवाते हैं। तो हमने बात कराई लोगों से, विधायक जी से, हमने कहा प्रधान जी से, हमने कहा यार उनके पैसे लिए गरीब लोग हैं, उनके पैसे वापस कराओ। प्रधान जी ने पैसे वापस किए जा करके, फिर वो मामला निपट गया। मैंने तो जो मेरे विरोधी हैं मैंने उन पर भी कुछ नहीं किया, मैंने उन सबको अपनाया, उन सबका काम भी किया। मैंने कहा मेरे कार्यकर्ता, मेरी पार्टी अगर नुकसान नहीं है तो आप कोई भी काम करा सकते हो, विकास के काम में मैं आपके साथ हूँ, अच्छे कामों में सब में साथ हूँ, बुरे कामों में किसी के साथ नहीं। आज देखिए जनता अमन चैन से जी रही बिथरी विधानसभा में। जो बिथरी ब्लॉक है उसको लोग ज़्यादा संवेदनशील मानते थे, आज वहाँ बहुत अच्छा, एक भी मुकदमा नहीं लिखा गया, एक भी मर्डर नहीं हुआ। ये ये पहली बार ऐसा हुआ है, ये पहली बार ऐसा हुआ है, वरना बिथरी विधानसभा में बहुत झगड़े थे।
हम्म,
नेताओं का काम था एक दूसरे का हत्याएं करवाना, ये काम था। और यहाँ देखिए कुछ भी नहीं हुआ।
जी।
हमने बड़े से बड़े लोगों के फैसले करवा दिए आपस के कि चैन से जियो तभी आपका विकास हो सकता है।
हम्म। सबने कहा विधायक जी का इतना रसूख है कि थाना कचहरी तक बात ही नहीं पहुंचने देते हैं। हाँ?
वहीं आपस फैसला करा देते, निपट गई, जाओ घर अपने, चैन से रहो।
आपस में ही पंचायत निपटा देते, चैन से रहो। अच्छा, एक आखिरी सवाल मैं पूछना चाहता हूँ। ये सवाल राजनीतिक नहीं है और आपकी बेटी साक्षी से भी जुड़ा नहीं है। आप निश्चिंत रहिए विधायक जी, आपकी निजता का सम्मान है। क्योंकि वो बयान राजनीतिक था इसलिए पूछा गया, वो मेरा दायित्व है।
एक मुझे बताया गया कि एक बच्ची यहाँ पर मिली, खुदाई में मिली, कोई किसी अपने निजी दुख में गया, वहाँ घड़ा निकला, बच्ची और बहुत बुरी अवस्था में थी, उसका इलाज हुआ और आपने उसको गोद भी लिया, ऐसी कुछ बातचीत हुई, उसका इलाज वगैरह करवाया। वो प्रकरण क्या है वो मैं जानना चाहता हूँ।
वो एक बरेली में एक सब इंस्पेक्टर थी वैशाली नाम की, तो उनके एक बच्चा पैदा हुआ तो बच्चा वो मरा हुआ था, कम दिनों का था। तो उनके पति और उनके भाई उस बच्चे को लेकर के शमशान भूमि में गाड़ने गए। एक जगह उन्होंने गड्ढा खोदा तो वहाँ कुछ पन्नियाँ निकली, तो उन्होंने कहा नहीं यहाँ कोई चीज़ पहले दफन हुई है। तो उनके भाई ने कहा कि यहाँ पर ये घास है जमी हुई, ऊपर घास जमी होती है, तो यहाँ कोई नहीं होगा, यहाँ खोदते हैं। उन्होंने खोदा तो चार फीट गहरे गड्ढा जब वहाँ खोद चुका था, तो एक घड़े में फावड़ा लगा। फावड़ा लगा तो वो घड़ा टूटा तो उसमें एक रोने की आवाज़ आई बच्चे की। उन्होंने हंड्रेड डायल को फ़ोन कर दिया, हंड्रेड डायल आ गई। वहाँ से हमें भी किसी ने फ़ोन कर दिया, तो हम भाग के डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल गए और हमने उनसे कहा जो हंड्रेड डायल वाले कि आप हंड्रेड यहाँ लेके आओ बच्चे को। वो भी बच्चे को लेके पहुँच गए वहाँ और बच्चे को वहाँ देखा तो बच्चे की कंडीशन बहुत ख़राब थी, छः सौ ग्राम का बच्चा था लगभग, और मिट्टी उट्टी सब आँखें मुंह सब भरी हुई थी, कि सांस चल रही थी उसकी। तो रुई हुई से साफ करा उसको। लेकिन वो इससे पहले की एक घटना बताता हूँ, कुदरत कुछ ना कुछ कराती है, कुदरत आपको पहले से ही कराती है। क्योंकि जब हम विधायक बने तो वहाँ हमने पूछा सीएमओ साहब से, एक बार गए हम डिस्ट्रिक्ट में, ये जो बच्चे जार में रखे जाते हैं मशीनें, वो आपका रूम कहाँ है? तो उन्होंने कहा ये तो किसी भी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल नहीं पूरे उत्तर प्रदेश के। तो मैंने कि जो गरीब लोगों के बच्चे पैदा होते हैं जिन पर पैसा नहीं है, वो क्या करते हैं, प्राइवेट में भी रख नहीं सकते हैं, तो बच्चे मर जाते होंगे। बोले सर ऐसा ही होता। हमने ये तो बहुत अपराध है, जिस बच्चे को जीना चाहिए जो इस दुनिया में आया है, पता नहीं वो आगे जाकर हमारे देश का वैज्ञानिक बने, राष्ट्रपति बने, प्रधानमंत्री बने, न्यायाधीश बने, एमपी बने, एमएलए बने, प्रोफेसर बने, टीचर बने, कुछ भी बन सकता है, और वो इस दुनिया में आने से पहले मर जा रहा है, तो ये तो हमारी नाकामी है। मैंने अपनी कमेटी बुलाई, राधा रानी समिति बुलाई, उनकी मीटिंग करी और मैंने कहा कि हमको जो बच्चे मशीनों में रखे जाते हैं वो हमको दान देनी है मशीनें, बुलाइए। हमारे कमेटी के लोगों ने बुलाया तो दो प्रकार की मशीनें थी, एक यहाँ की थी एक वहाँ की। तो बोले ये वाली मशीन से बच्चा चल जाता है, तो हमने सबसे बढ़िया वाली मशीन चाहिए तो जापानी मशीन ने बताई, ये इस कंपनी की, इसमें ऑटोमेटिक बच्चे की बॉडी के हिसाब से हीट मिलेगी।
इंक्यूबेशन। हाँ
हाँ, पाँच छः मशीनें हमने खरीदी, पच्चीस छब्बीस लाख रुपए की जितने की मिली, वो मशीनें ले जा कर के हमने दान करी।
तो देखिए वो जो सीता आई तो उसी मशीन में रखी गई,
उस बच्ची का नाम सीता रखा गया, घड़े से निकली तो।
वो आप लोगों ने रखा, जो मीडिया था उसने रखा उसका नाम सीता, क्योंकि वो घड़े से निकली थी।
हम्म।
फिर उसको उसी मशीन में रखे, जो मशीन थी उसको साफ किया गया, रुई से साफ किया, ये सब चीज़। पूरा दिन हो गया, तमाम डॉक्टरों से राय लेते रहे। एयर एम्बुलेंस के लिए दिल्ली में बात की, डॉक्टर पारिक से बात हुई कि एयर एम्बुलेंस आ जाएगी, बोले आ जाएगी। यहाँ डॉक्टरों से राय ली, बड़े बड़े डॉक्टर थे बच्चों के, उन्होंने कहा बच्ची की स्थिति नहीं कि तीन घंटे जाकर के एयर एम्बुलेंस में उसको पता नहीं कौन से इंजेक्शन ज़रूरत हो, सारी दवाइयाँ नहीं होती हैं, कुछ दवाई होती हैं, एक घंटे में वो आएगा यहाँ, एक घंटे में हम लोग भी यहाँ से पहुँच पाएंगे पैंतालीस मिनट में, परमिशन ये तमाम चीज़ें, एक ही घंटा वहाँ कौन से हॉस्पिटल में बच्चा जाएगा तो ये लग जाएगा, तीन घंटे का खेल है, तीन चार घंटे का। फिर ये तय हुआ डॉक्टरों के और हमारे बीच की बच्चे को रवि खन्ना जी के यहाँ ले चलें, उनके यहाँ भी नर्सरी बहुत अच्छी बनी है, लखनऊ दिल्ली से अच्छी बनी है। वहाँ लेके गए तो बच्चा रोया, बच्ची रोई। डॉक्टर साहब ने कहा आप चिंता ना करो, भगवान पे सब्र करो। मैंने डॉक्टर साहब से कहा आप इलाज करो, नहीं ले जाएंगे लखनऊ दिल्ली। जब वहाँ नहीं मरी तो यहाँ नहीं मरेगी। तो ये रही। तो वहाँ तमाम मीडिया, पूरे देश विदेश की मीडिया आ गई। उसको रोकना भी ज़रूरी था, निवेदन करके रोका लोगों को कि भाई बच्चे पे इन्फेक्शन फैल सकता है, आप लोग अंदर जाओगे तो और भी बच्चे हैं उनमें भी इन्फेक्शन फैल सकता है। तो शाम के लिए, रात के लिए फिर हम अपनी पत्नी को ले गए। देखो उसको जब आवाज़ दी, इन्होंने कहा सीता, तो उसने आँख खोली और वो हंसी भी, वो हंसी भी। दिन पे दिन उसका वजन बढ़ता गया, ठीक होती गई। छप्पन दिन बच्ची हॉस्पिटल में रही, बीमार है अभी भी, तो अंदर से ये एक बार बड़ा इलाज उसका होगा जाएगा, बीमारी है, क्योंकि बच्चा कितने दिन अंदर रहा या कैसे पैदा हुआ ये कोई नहीं जानता, कुदरत भी नहीं जानती, हम भी नहीं जानते। तो है वो जो भगवान ने कराया वो हमने कर दिया, हमारा काम जो भगवान ने कराया उसको लेकर के भी तमाम प्रकार की मीडिया आई, पिक्चर बनाई, फिल्म बनाई, पिक्चर चली हुई, छोटी मोटी पिक्चर बनी हुई है। देवी गए यहाँ, डायरेक्टर लोग आए वहाँ से, बॉम्बे से, रूबिका नाम करके एक हीरोइन है, वो इसकी माँ बनी है बच्ची की। अभिनव शुक्ला एक हैं, वो इसके पिता बने हैं। वो हमारे गांव आए और भी जगह गए, शमशान भूमि गए, तो उसकी पिक्चर बनाई। वो पिक्चर हमने देखी। टोटल तो तेरह पिक्चर बनी है, जिसमें एक दो हमने देखी, बाकी पिक्चरें रिलीज नहीं हो पाई कोरोना के मारे। तुरंत कोरोना लग गया, उसमें वो पिक्चरें रुक गई।
तो विदेश में भी पिक्चर बनी है, जर्मन में, जापान में, फ्रांस में, तमाम जगह पिक्चर बनी है उसकी। अब कोरोना के मारे पिक्चरें रुकी हुई हैं, कोरोना समाप्त हो जाएगा तो पिक्चर आ जाएगी।
ये बताइए विधायक जी, <clears throat> ये तो बहुत ही मार्मिक प्रसंग है, लेकिन मीडिया में ही इससे जुड़ा एक विवाद भी सामने आया कि आप बिना परमिशन के बच्ची को अपने एक निजी कार्यक्रम में ले गए और उसमें इस तरह की बात भी कही गई कि जो चिल्ड्रन कमीशन है उसने आपको एक नोटिस भी जारी करने की बात कही। क्या हुआ था?
ऐसा है ना, मैं किसी बच्चे को गोद में उठा लूँगा, लोग उसी को सीता कह देते हैं। क्या कह देते हैं? उसी को सीता कह देते हैं। कल भी एक बच्ची महाराज जी की अभी गई, आप नहीं देख पाए, उसको भी मैंने गोद में उठा लिया। वहाँ जो कथा हो रही है तो उठा लिया तो लोग उसको भी सीता लिखने लगे। अब किसी बच्चे को उठा लेंगे तो सीता थोड़ी हो जाएगी। ये तो लोग खामोखा बवंडर वाले लोग हैं, उनके घर में बच्चे नहीं हैं जो इस प्रकार की टिप्पणियाँ करते हैं। उनके अंदर दिल नहीं है, हार्ट नहीं है। अगर हार्ट होता तो जिस बच्चे के बारे में टिप्पणी कर रहे हैं वो बच्ची कहाँ से आई, भगवान की देन है। लेकिन कुछ मीडिया वाले ऐसे हैं, उनकी दुकानें नहीं चल रही हैं, वो अपनी दुकानें चलाना चाहते हैं वो सीता की वजह से। जिस व्यक्ति ने लिखा, मैं उसके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता हूँ, वो बहुत अच्छा आदमी नहीं हो सकता, वो बहुत अच्छा आदमी नहीं हो सकता है। ममता और अपने आप का ज़मीर सारी चीज़ों से अलग है, सारे बिजनेसों से अलग है। लेकिन जिसने लिखा, मैं उसके बारे में यही कह सकता हूँ कि वो अच्छा व्यक्ति नहीं है। कौन सा ऐसा अपराध किया था?
जी।
पहली बात तो चलो वो बच्ची थी नहीं, अगर वो बच्ची थी भी, अगर हमने आपको कार्ड दिया, आप शादी में आए या वो शादी में आए, बच्चे को साथ लेके आए, किसी ने बच्चे को गोद में ले लिया, वो एक अपराध रह गया। सपोज करो बच्चा है नहीं वो, क्या, लेकिन उसको लोग सीता मान रहे हैं। क्या मान रहे हैं? उसी बच्चे को सीता मानने लगे। किसी बच्चे का, किसी को बच्चा ले लिया, जैसे मेरी भांजी का बच्चा है, वो शादी मैंने करी अपनी भांजी की, तो बच्चा वो अपने नाना को नाना नहीं बोलते, मुझे नाना बोलते हैं। उनकी नानी नहीं है तो मेरी पत्नी को नानी बोलते हैं दोनों बच्चे, और उनको गोद ले लेते हैं, खिलते रहते हैं ऊपर। तो अब कोई आदमी कह दे अरे सीता है,
तो वो बच्ची अभी कहाँ पर है?
अब वो वहीं है, उसका इलाज चलता रहता है, दिल्ली उल्ली आते जाते रहते हैं। उसमें जो उनका रहता है ना, उनका उसी में है बच्चे अभी।
केयर सेंटर में। चलिए, ये बात राजनीति से शुरू हुई, खत्म संवेदना पर हुई। Pappu Bhartaul के तमाम दावे और इनके बारे में जो उनकी कैफियत है उसके बारे में आपका क्या सोचना है कमेंट बॉक्स में बताइए। यूपी के हालचाल की यात्रा चलती रहेगी, जिसमें अलग-अलग पेशों से जुड़े, चाहे वो किसान हो, चाहे कारोबारी हो, चाहे करियर की तलाश में भटकते स्टूडेंट हो या अलग-अलग वर्ग के लोग, उनसे बातचीत चलती रहेगी। फिल वक्त हमारा दौरा बरेली में चल रहा है। इसके बाद पीलीभीत, शाहजहाँपुर, फर्रुखाबाद, कन्नौज, इटावा, औरैया, कानपुर देहात, कानपुर, उरई, जालौन, इस तरह से दौरा रहेगा। आप अगर इस दौरे से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारा पता है L T dot चुनाव एट जी मेल डॉट कॉम। विधायक जी, आपने इतना समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।